आजी आया दे भुपने मेरा हेेक अंगू है। कुपने को मेरे हाते में शंक चक्र गदा पदम सब्धारण करा हुआ। उसी तरह धनवंकरी का सुरूप का यदी आप दर्शन खरेंगे आप धन-पंतरी के चित्र कार दर्शन करेंगे तो एक आतमें रिके चक्र रहे कातमी उनके शंक में एक हातमी उनके ऑसप्धी है एक आतमी अम्रत का कलिश हैं और भगवान सवयम नरेना कांश प्रगठर कुजिए तॉन्दर क्रिष्ण पक्ष की ट्रियोदशी को कार्टिके महिने में, धन वंटरी देव का पूजन, धन्तेड इस का पूजन माना जाए, सुनो किसान, एक सुन्दर भूमी पर, देसी गाय का गोवर से लीपन करकर, अगर गाय का गोवर न मिले, सुन्दर जल से लीपन करकर, वहाँ एक सुंदर चोक को पूर कर, आप सभी को ज्यात होगा, कि चोक पूर्णे में रांगोली का प्रयोग नहीं होता, आप लोगों को मालूम होगा, चोक पूर्णे में आटा और हल्दी का प्रयोग होता, क्यों कि आटा सम्रद्धी को बढ़ाता है, लच्छमी बेभाव क को बढ़ाने वाली हल्दी होती है, इसलिए जब चोक पूरा जाता है भूमी पर, तो चोक पूर्थे सम्हां आटा हल्दी का प्रयोग करते हैं, थोड़ा सा चावल का दाना या ग्यहूं का दाना रख दिया जाता है, उसके उपर एक सुंदर चोकी, एक चोरंग, एक पाट भग Вिष्नु महा बता रहे हैं कि सान को धनतेरस के पूजन का जो बहांदी विष्नु ने बताया है, वह ही पूजन का वर्णन आप से शिवे शिव महा पूरान के इस भाव को विष्नु पुरान के इस भाव को आप धारन करें और जो विधान भगवान अविष्णु बता रहे हैं उसके हिसाब से उसके अनुसार आप लच्छमी का पूजन धन्तेदस का पूजन चोकी लगाएं चवरंग लगाएं पाटा लगाएं उस पाटे पर एक सुन्दर लालबस्त्र धारण करा दें लालबस्त्र विच्छा दें एक ठाली लें उस ठाली पर कंकु से विट कंकु से गिला कर कर स्वास्तिक का निर्माण कर स्वास्तिग का निर्माण करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो, चांदी का क्वाइन नहीं हो, तो अपने घर का एक का सिक्का, दो का सिक्का, पांच का सिक्का, दस का सिक्का, जो भी आपके घर में हो, वो क्वाइन लेगा, मारत उसको थाली के अंदर रख दें, स्वस्ति के ऊपर, फिर उसका इस्मर्ण क करें क измен al pandemic साथ दिये दनाएं एक थाली में एक प्लेट में धखलें घी के दिये बनाएं और उसमें संधर बाती को लगा ध्यान दीजेगा Onun कि इसमें जो बाती लगे गी वो लंबी बाती लगए कि लचमी जी की पूजन में जितनी भी बाती लगे वो लंबी लगा गी के दिये लगा दें साथ, सातों दियां को परजुनित कर ले, प्रगट कर ले, एक दिया तेल का लगा ले, तेल का जो दिया लगाया है, जहां पर आपने सिक्का रखा है, क्वाइन रखा है, उसका लेप टेंड, मतलब आप ऐसे बेठे हो, तो आपका आपने लगाए हैं, वो लच्छमी जी के राइट हैंड, मतलब आपका लेप टेंड हो गया, लच्छमी जी का राइट हैंड, आपका लेप हैंड, आपका उल्टा, वहाँ पर सातों दिये, जो आपने परजुलित करें हैं, तो प्लेट में रखा है, सुन्दर थाली जो कमल गट्टे, हल्दी की गाठ, सुन्दर भाव में उसको रखे, जल का पात, सुन्दर आनंद से, जो क्वाइन चांदी का और देसी क्वाइन आपने जो रखा है, उसका जल से पूजन करें, लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है, पर धंतेरस की पूजन का जो समय है समय हो परदोष काल से पूजन कांकु आधिक से, बूजन करने के बाद दोनों शिकको ऊठालें, दोनों जो क्वाइन जो चांदी का सिक्का है एक दो पाइच दसका जो शिक्का रिखा उसको लपे थाली में उसको रखे फिर वापिस उस पर जल का चिटा देकर उसका पूजन करें हल्दी रौली मौली चंदन अधिक लगाकर सुन्दर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लच्मी के उपर जो दो सिक्के रखे हैं उनका पूजन करें साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गणेश जी का भी स्मर्ण करते जाएं यह है रिदि siddhi के दाता शिरी गणेश जी महराज आफ हमारे हाँ पर सदा माता लच्मी को लेकर कुवेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान नारायन को लेकर सदा विराजमान रहें, चावल छोडते जाएं और बाबा से बिंती करते जाएं, माता लच्मी से निविधन करते जाएं, भगवान शिव का इस्मर्न करें, भगवान नरेन का इस्मर्न करें, माता लच्मी का इस्मर्न करें, रिदी सिदी के दाता, भगवान श्री ग अमर बेल व्रक्षैस पर पिले कलर की बेल चलती है उसमें पत्ते नहीं होते हैं, वो किसी भी व्रक्षै पर डली रहती है, वो अमर बेल अमर बेल लक्षमी पूजन में सम्रद्धी के लिए मकान के महुरत के समय पर ग्रह प्रवेश के समय पर बहुत कार्या यह अमर बेल को पानी की जरुवत भी नहीं पड़ती आप रूप किसी विरक्ष पर डाल दी जाए वो अपने आप फलती चली जाती उसी तरह हमारे यहां भगवान से यही प्रात्ना करते जैसे अमर बेल बिना पानी पड़े भी किसी विरक्ष पर डाल दी जाए पनपती जाती बढ़ती चली जाती एसे अमरे घर में वेभाव लच्मी बढ़ती जाए अमर बेल के साथ तुकड़े कमल गट्टे साथ हल्दी की गठान साथ माता लच्मी को समर्पित कर दोनों हातों में हल्दी पिसी हुई लीजिए और माता लच्मी के ऊपर उसे चड़ाना प्रारम कर दीजिए साथ बार पिसी हुई हल्दी वो सिक्कों पर चड़ा दें अपनी मनों कामना करकर अपने घर में माता लच्मी को विराजमान करने के जब ह प्रून चड़ जाए हाथ में कुँखू ले लीजिये रोली ले लीजिये उस रोली कुखू को भी माता लच्मी को समर्पित करें तब इसके पश्यात सुन्दर जो भी घर में मिष्ठान हो मिठा हो नहीं हो शक्कर हो गुड हो मिष्री हो जो भी आपके पांस में खडी शक्र वो भगवान को मातालचमी को भोग रख दीजिए अगर कुछ मीठा बना हो तो मीठा रख दीजिए महाराज कि अ गरमे सम्कों पूझन करकर आपके घर में जो देवालाई में भगवान बेठने उनका भी पूझन करिये है फड़ान करने के पश्याज आप मातालचमी से निविदन करिये हे मा आप हमारे सदा विलाजमान हो माराज यह जो पूझन है भगवान विश्नु जो बते एंग किस रूप चवदस अमावस्या एकम और दूज ये पांच दिन तक दीपावली का पर्व बनाया जाता है दीप महुस्व मनाया जाता है पूजन करने के बाद जो साथ दिये आपने प्लेट में रखे हैं थाली में रखे हैं पूजन के लिए घी के उन सातो दियों से मातालच्म की आर्थी उतारी दियों से मतालच्म का पूजन करी है प्रराजमन साथ दीप्चिय करें उससे माता की आर्थी उतारिये फिर माता को जोली पसार कर प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो जब जोली पसार कर प्रणाम करें जोली को अपनी और गिरा लें और माता को नमन करकर जो साथ दिये आपने लगाए हैं उन साथ दिये को अलग-अलग स्थान पर ले जाकर जैसे घर के हौल में एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्शमी रखते हो उस इस्थान पर एक घर के द्वार के पास में एक तुल्सी के क्यारे के पास में ऐसे अलग अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया एक भगवान का जहां पूजन हुआ है लचमी की जहां अराद ना करी एक दीप वहां पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में फिर कहेंगे तेल का दिया माता लचमी के उल्टे हाथ और घी का दिया माता लचमी के सीधे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा जहां तेल का दिया रखाएगा और जहां आपका उल्टा हाथ होगा जहां पर घी का दिया माता जी का सीधा हो गया माता लच्मी से निविधन करते हैं आप भगवान विष्णु के साथ विराजमान आप भगवान नरेन के साथ में हमारे यह सदा विराजमान हो मा ऐसी कृपा करते हैं इस मासे विंती करकर बड़ा उस्साा वड़ा उमंग बड़ा आनंद रकना ये भाव रखना घर में बगवान विश्णु कहते हैं किसान से हे किसान आपने अगर धन्वंतरी की पूजन करी है, धन्तेरस की पूजन करी है, कोई बस्तु, कोई सामगरी अगर आप लेकर आए हो, कोई पात्र लेकर आए हो, कोई तामेका पात्र लाए हो, जो भी बस्तु आप नई लेकर आए हो, उसका भी पूजन उसी दिन कर लेना जाए.